गांधी कोई महात्मा नहीं है, मैं उन्हें महात्मा नहीं मानता, वो एक शातिर राजनिता है, ये बात बाबा साहिब डुक्टर अमबेटकर ने गांधी के बारे में कही थी, क्यों कही थी क्योंकि बाबा साहिब डुक्टर अमबेटकर गांधी को बहुत अच्छे से जान च थे वोँ पैचान चुके थे कि कैसे गांधी वर्ण विवस्ता के कटर समर्थक है और वर्ण विवस्ता को बनाये रखने के लिए, जातियों को बनाये रखने के लिए, किस तरह से उन्होंने बहुती शातीर तरीके से बोज्नों की अक्मारी की, इस वज़े से बाबा साब सितंबर 1932 जिसको पूना पैक्ट के तोर पर याद किया जाता है आज का दिन पूना पैक्ट के तोर पर याद करते हैं और आज ही के दिन गांधी के कोशिशों साजिशों की वज़े से बोजन समाज का ऐसा नुकसान हुआ जिसकी भरबाई आज तक नहीं हो पाई है पूना प सबसे पहले ये समझे और फिर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से गांधी और बाबा साब जुक्टरांबेटकर के बीच में वो टकराव था अपने बहुजन समाज की हक मारी के खिलाब बाबा साब कैसे लाम बन थे और किस तरह से गांधी जो हैं वो वर्ण विवस्ता को ब गए थे और पहली बार लंदन में अंग्रेजों के सामने उनकी राउंड टेबल पर बैटकर बोजनों की डिप्रेस्ट क्लासेज की प्रतनिदित्व करने के लिए कोई व्यक्ति वहां गया था और अचूतों को समय क्योंकि अचूती के एंटचेबल के तोर पर पैचान थी तो उनकी नुमाइंदगी पहली बार हुई थी और वहां पर बाबासाब डुक्टर अंबेटकर ने अंग्रेजों को बताया उसे में जो ब्रेटिस प्रधानमंत्री थे रेम से मेकडोनल्ड उनको और उनकी बाकी टीम को बताया कि किस तरह से भारत में जातियों के आधार पर समाज बटा हुआ है और जो सबसे निचला तबका है उसको यो लोगा छूत कहते हैं उसको छूते भी नहीं है उसके पास कोई अधिकार नहीं है और उसकी किस तरह से यहां पर सोशन होता है अकमारी होती है और कितने जल्म ज्यातियों से उसे गुजरना पड़ता है ये इस तरह से जो अंबेडकर हैं वो वहाँ पर जाकर बदनाम कर रहे हैं देश को रेक तरीके का देश द्रोड़ी का काम कर रहे हैं लेकिन बाबा साफ जोक्टर अंबेडकर अंग्रेजों को ये समझाने में कामियाब हुए कि यहां पर अच्छूतों को आप जिस तरह से मु जाबरी होती है इसलिए आप उन्हें अलग से गिनिये और इस बात को जब ब्रिटिस प्रधानमंत्री रहम से मैगनोरल मान गए उनकी टीम मान गई तो फिर 16 अगस्त 1932 को कमुनल आवोर्ड की घोशना हुई जिसे आप कमुनल आवोर्ड जानते हैं जिसमें ये कहा गया कि सिखों की तरह और मुसल्मानों की तरह अलग से अच्छूत समुदाय को अलप संख्यक समुदाय की तरह माना जाएगा यानि उन्हें हिंदु धरम का हंग नहीं माना जाएगा और उनसे अलग एक समुदाय के तोर पर माइनुरिटी ग्रुप के तोर पर उन्हें ट्रीट कि जाएंगे, कमुनल अवोर्ड में ये व्यवस्ता की थी, ब्रिटिस सरकार ने उस समय भारत में समयदानिक सुधार के तोर पर कि जो अच्छूत समुदाय होगा, उसको अब प्रतक निर्वाचन शेत्र मिलेगा, यानि कि सेपरेट एलेक्टरेट एरिया उनका होगा, जिसमें वो अपने समुदाय के लोगों को चुनेंगे, यानि एक तरीके से जो अच्छूत समुदाय थे, उन्हें दो अधिकार मिले, पहला अधिकार सेपरेट एलेक्टरेट का, और दूसरा अधिकार दो मत देने का, दो वोट देने का, इसको मैं आसान भाशा में आपको समझाता कि ये है क्या, दरसल ये था कि जैसे जो विधानसभा शेतर आज के दिन आप देखते हैं, या फिर लोगसभा शेतर आप देखते हैं, तो कमुनल अवर्ड में ये विवस्ता किये गई कि जो अच्छूत समुदाय हैं, उनकी विधानसभा शेतरों में, उनके लोगसभा शे जिनने आहम तोर पर अच्छूत अंटचेबल सुसे में कहा जाता था, डिप्रेस क्लासिस कहा जाता था, तो यानि हम हमारा ही आदमी चुनाव लड़ेगा और हम ही उसको वोट करेंगे और हम उसको चुनेंगे और फिर वह आदमी हमारे लिए काम करेंगा, यह एक मोडल तरी जनरल केटिगरी से या सामाने सीट पर जो वेक्ति होगा उसे भी हम वोट देंगे, हम उसको भी अपना वोट दे के चुनने का काम करेंगे, यानि एक हम अपना वेक्ति चुनेंगे और एक सामाने वेक्ति चुनेंगे जो पूरे उसके लिए काम करेगा, लेकिन इसमें खा काम करेगा और हमारे लिए वो डेडिकेटेड होगा वो चमचा गिरी नहीं करेगा और किसी राजनेतिक पार्टी का चमचा बनकर नहीं रह जाएगा ये बहुत ही बड़ी बात थी और चूतों को अलब संक्यक समुदाय की तरह अलग से च्रीट किया गया ये बात हमें कमुनल कि नहीं आप इनको अलग से ट्रीट नहीं कर सकते और फिर भारत में आए वो उन्होंने यहां पर भी दबाओ बनाने की कोशिश की लेकिन जब ये आवाउड की घोशना हो गई तो फिर उनको ब्रिटिस सरकार के साथ उन्होंने कई पत्र लेके लेकिन उनकी बात नहीं मान ये रवदा जेल में जो हैं वो अंशन पर बैठ गए और उन्होंने कहा कि यदी अचूतों को हिंदू धरम से अलग काउंट किया जाएगा और उनको सेपरेट इलेक्टरोइट का अधिकार दिया जाएगा तो मैं अपनी जान दी दूँगा ये गांधी ने उस समय किया था गूगल कीजिए गांधी ने अलग-अलग मोको पर अंशन किये लेकिन कभी इस बात को लेके अंशन नहीं किया कि अंग्रेज यहां से जब तक नहीं जाएंगे मैं fast unto death यानि आमरन अंशन पर बैठ जाऊंगा और जब हो जाएंगे तब ही मैं अंशन तोड़ूँगा ऐसा गांधी ने कभी नहीं किया लेकिन बोजन समाज के जो उनको हक मिले थे जो अदिकार मिले थे जिससे उनका भविश्य है सुनहरा हो सकता था जिससे उनका भविश्य है शांदार हो सकता था उसके खिलाफ जो गांधी है वो धरने पर बैठ गए आमरन अंशन पर बैठ गए में जब गांधी आमरन अंशन पर बैट गए तो उस समय पूरे देश में खलबली मच गई क्योंकि गांधी जो है वो समय देश में एक बड़े निता के तोर पर सुकार कर लिये गए थे आजादी के नायक के तोर पर उन्हें प्रचारित किया गया था कॉंग्रेस से और कॉंग्रेस की मीडिया की तरफ से तो जब वो आमरन अंशन पर बैठे उनकी जान पर बनाई तो बाबा सहब डुक्टर अंबेटकर के यदी गांधी को कुछ हो गया आपने मांग नहीं मानी और गांधी अगर उनकी मौत हो जाती है तो हम आपके साथ ऐसा सलूप करेंगे जो आपने सोचानी होगा और बाबा सहब डुक्टर अंबेटकर को खुले अमधम किया दी गई और उन्हें ये तक कहा गया कि यदी गांधी के साथ कुछ होता है तो फिर आपका जो अनुसूतित जाती जने जाती समाज पिछड़ा वर्ग है जो जिसको डिप्रेस्ट क्लास बाबा सहब संबोधित करते थे उसको हम आग लगा देंगे दंगे कर देंगे और उनकी बहुत दुरगती करेंगे इस तरह की धंकियां खुले आम बाबा सहब डुक्टर मेटकर को दी गई थी कसूरबा गांदी ने हाँ जोड़ कर जोली फैला कर बाबा सहब से भीक मांगी कि मुझे मेरे सुहाग की भीक दे दीजिए मेरा सुहाग बना रहे वरना मैं विद्वा हो जाओंगे अगर गांदी मर गए तो आप मुझे मेरे सुहाग की भीक दे दीजिए और बाबा सह समाज के साथ बहुत बुरा सलूप करेंगे बहुत सारी हिंसा हो सकती है बहुत सारी लोगों की जान जा सकती है इसलिए बाबा साब मजबूरी में एकदम मजबूर रोते हुए 24 सितंबर 1932 को आप बाबा साब जो है वो यरवदा जेल गए और गांधी के सामने उन्होंने बै कि जो अचूत है उनको हिंदु धर्म से अलग काउंट किया जाए और उनको सेपरेट इलेक्टरोइट का अधिकार मिले मजबूरी में बाबा साब ने रोते हुए उनकी आँखों से आसू निकल रहे थे उन्होंने पूना पेक्ट पर साइन किये और तब ये गांधी ने आ अधिकार बाबा साब ने एक तरीके से पूना पेक्ट पर साइन करके दे दिया लेकिन इसकी एवर्ज में बाबा साब ने कहा कि मैं आपकी बात मान रहा हूं लेकिन मेरे समाज के लोगों को आप जो है रिजर्वेशन दीजिए क्योंकि मुझे मालूम है कि जब आपके जबूर होके और दबाव बाबा साहब की तरफ से भी बनाया गया कि यह वरना मैं साइन नहीं करूँगा तो फिर रेजर्वेशन के प्रावधान की बात हुई और यह कहा गया कि हम विधाईका में शिक्षा में जो है रेजर्वेशन जो है बहुजन समाज के आया अनुसूच के जरिये तो रेजर्वेशन इस तरीके से बाबा साहब ने हमें समयधानी गारिंटी के तोर पे दिया और जब बाद में उन्होंने समयधान लिखा तो उसमें इसका प्रावधान भी क्या क्योंकि उन्होंने इसी अधार पर पूना पेक्ट पर साइन किये थे तो यह बहु पहुचिये कि जो उन्होंने काम किया हमारे बहुजन समाज की भावनाओं को कितनी ज्यादा ठेस पहुचिये बाबा साहब कितनी पीडा में रहे होंगे उनका मन कितना दुखी होगा तो क्या हिंसा सिर्फ सारे जिक हमला ही है क्या हिंसा मानसिक हमला नहीं है मानसिक पीडा द इसमें शिकायद दर्ज कराई जा सकती है कि इसने मुझे mentally harass किया, mental torture किया, आज अपराध है एक तरीके के हिंसा उसको दुनिया भर में माना जाता है कि वो mental violence है, आप जो है उसको psychological pressure डालके उसके साथ violence ही कर रहे हैं, उसी तरीके से गांदी ने वहाँ पर भी हिंसा का इस्तमा बतानी चाहिए कि किस तरीके से उन्होंने बाबा साब पर दबाव डालने के लिए हिंसा का इस्तमाल किया था, उसका रूप था आमरनांशन, तो ये गांदी के विचार थे और उन्होंने गांदी ने इस बात पर वो अपनी जान की बाजी लगा दी कि मैं इनको अलग नही नहीं कर सकता, दरसल गांदी चाहते थे कि जो वर्ण विवस्ता है वो उसी तरह से बनी रहे, वनी जो चतुर वर्ण है जिसमें सब के काम धरम के आदार पर बाटे गए हैं तो गांदी ने इस बात की जो है उन्होंने सिफारिश की और उन्होंने जो उनकी किताब है आप जातियां हैं वो बनी रहें, जो चतुर वर्ण में जिसके काम जो दिये गए हैं वो अपना काम करता रहें और उसी से समाज जो है वो आगे बढ़ेगा क्योंकि उसको दिशा देने के लिए समाज को चलाने के लिए सब के काम बटे हुए होने चाहिए और जिसको जो काम दि दिखावा करते थे और बाबा साब कहते थे कि ये लोग जाती वादी नहीं है आपके लोग जाती वादी आपने घर जाईए उनको लोगों को समझाए कि आपको किस तरह से समानता की पाट सीखने की जरूरत है गांधी ऐसा चाहते थे बाबा साब कहते थे कि मैं जातियों के खात्मे की बात करता हूँ, मैं जातियों के उन्मूलन की बात करता हूँ, हम एनलीशन ओफ कास्ट की बात करते हैं, हम जातियों को बनाए रखने की बात नहीं करते हैं, और बाबा साब बार-बार ये कहते थे कि भई आप कैसे समाज चार वरनों में बाट सकते हैं कि ये पड़ेगा ये लड़ेगा और ये व्यापार करेगा और ये सेवा करेगा सेवा का जो पूरा का पूरा दाइतव है वो शुदर समाज पर क्यों हो बाकी के लोग ऐसा काम क्यों ना करें और किस तरह से आप जनम क्या धार पर तैह कर बाबा साब ने अनिलिशन ओफ कास्ट में ये बाते लिखी हैं कि क्या उसके लिए ओल इंडिया लेवल पर आप परिक्षाई लेंगे फिर सर्टिफिकेट देंगे फिर डिग्री देंगे और उसको सर्टिफाइट घोशित करेंगे कि इसमें कौन सा गुण है अगर किसी में दो या तीन या चारों गुण होंगे तो उसको किस तरह की सर्टिफिकेशन होगा और आप जातियों को किस तरह से बाट सकते हैं समाज का विकास कैसे होगा हमें जातियों को खत्म करना है बाबा साब ये कहते थे गांधी को उन्होंने कहा कि आप कह रहे हैं कि भाई वरण विवस्ता लागू हो जिसको जो धरम मिला है वो उसका पालन करें तो बाबा साब ने यहां पर गांधी को घेरा और उन्हें ने कहा आप तो बनिया जाती से आते हैं और आपका काम जो है वो चतुरवरन के हिसाब से वेश्य समुदाइ में आप जब आते हैं तो आपका काम व पूजापाट करना नहीं है आपका काम अध्यात्मिक धार्मिक काम करना नहीं है तो फिर हे राम का सत्संग क्यों करते हैं बार बार आप जो ये हे राम और जो ये हिंदू संस्कृति के ये पूजापाट ये काम करते हैं ये क्यों करते हैं ये तो ब्रामन धर्म का वर्ग का क तो आपने यहां पर भी धर्म द्रोही काम किया है। तो आप जो बात कह रहे हैं कि धर्म के लिशाएथ से छत्रवरण के इसाफ के आपको अपने काम का पालन करना चाहिए तो आपने खुद क्यों नहीं किया बाबा साब ने गांधी से ये सवाल किया कि आपने खुद ये बात को applicable क्यों नहीं किया खुद के आचरण में क्यों नहीं लेके आए तो आपकी करनी और कतनी में बहुत ज़्यादा फर्क है और बाबा साहब ने इनी बातों पर घेरा और ये कहा कि मैं गांधी को कभी मात्मा नहीं मानता वो मात्मा नहीं है बलकि एक शातिर राजनेता हैं तो ये पूना पैक्ट में आज की एक कहानी मैंने आपको बदाने की कोशिश की और आपको समझाया कि किस तरह से हमारे साथ बहुत बड़े लेवल पर एक दोखादड़ी का काम हुआ और उसको नाम दिया गया कि अजादी के लड़ाई और अइंशावादी लड़ाई थी और उसी की वज़ές से आज आज आप देखेंगे कि जैसे मानेवर साहब काश्रीराम ने अपनी किताब चंचा यूग में लिखाय कि आभी क्योंकि जो नेता होते हैं विधायक या सानसद होते हैं वो समाज के नेता या विधायक नहीं होते हैं बलकि पार्टी के वफादार ने जाती कि लोग रिजर्व सीटों से जो आते हैं वो फिर संसद में विधान पालिका में जो है वो हमारे हितों के लिए कोई आवाज नहीं उठा पाते हैं और चाहे कितनी नाइनसाफी होती रहे वो नहीं बोल पाते हैं क्योंकि वो पार्टी के गुलाम बन जाते हैं चमचा जिने मानेवर्स आप कहते हैं आप देखिए तेरा पोइंट रोस्टर का मसला हो अभी जो है कास सेंसेस का मसला हो रेजर्वेशन इन प्रमोशन का मसला हो बहुत सारे पदखाली होने का मसला हो या फिर सेस्ट के उपर एक्ट्रो सेटीज का मसला हो या फिर प्राइव जी कल्यान मंत्री बनते हैं, वो हमारे ही समाज के लोग होते हैं, और वो सरकार का पक्ष रखते होते हैं, वो बताते हैं कि कैसे ये सरकार सही काम कर रहे हैं, लेकिन वो कभी हमारे समाज के इतों की बात नहीं करते हैं, क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि वो पार्टी के गुलाम होते हैं और हमारे लोगों की स्थिति इतनी दुर्गम इतनी विकट इतनी खराब स्थिति नहीं होती जो आज है तो ये सब हो रहा है गांधी की वज़े से ये वीडियो आपको कैसा लगा अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें अपनी राए कमेंट में बता योग दे ताकि हम इस तरह का काम जो हैं वो लगातारा आपके साथ करते रहें साथियो मेरा नाम सुमिछ चोहान है और इस वीडियो को बनाने में मेरी मदद करी है मेरी सैयोग्यासरा परवीन अगले वीडियो में मिलते हैं साथियो